और चलिए बड़ी खबर आपको बताएं, महाराष्ट्र के कई हिस्सों में भारी बारिश से कहर बरपता नजर आ रहा है। ठाणे के भिवंडी में जलभराव ने लोगों की दिक्कतों को बढ़ा दिया है।
बड़ी खबर आपको बता रहे हैं, भिवंडी शहर में कई फीट तक पानी भर चुका है। मौसम विभाग ने ठाणे में भारी बारिश का अलर्ट भी जारी किया है। तो लगातार बारिश हो रही है, महाराष्ट्र के कई हिस्सों में बारिश का कहर सामने आ रहा है। हिंदुस्तान पर एक्सक्लूसिव तस्वीरें आप देखिए, जहां पर भी नजर जाती है पानी ही पानी नजर आ रहा है। सड़कें किस तरीके से समंदर में तब्दील हो चुकी है। ठाणे के भिवंडी में जल भराव से लोगों को भारी दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है।
और जो लोग आपको तस्वीरों में नजर आएंगे, घुटनों से भी ऊपर तक पानी नजर आ जाएगा। गाड़ियां पानी में पूरी तरीके से डूब चुकी हैं, घरों में, दुकानों में भी पानी घुस चुका है।
और आगे बढ़ते हैं, आपको बता दें कि आर एस एस प्रमुख mohan bhagwat ने एक बयान दिया और उनके बयान पर अब सियासी कोहराम शुरू हो चुका है। कांग्रेस ने पलटवार किया और कहा कि मुसलमानों को संघ पर भरोसा नहीं है।
कई मुस्लिम धर्मगुरुओं और इमामों ने जताई भागवत से सहमति। उन्नीस सौ तीस से प्लानिंग के तहत बढ़ाई गई मुस्लिम आबादी, ये वो बयान जो भागवत की ओर से दिया गया। वर्चस्व बढ़ाकर Pakistan बनाने की साजिश थी, यानी कि भारत को Pakistan बनाने की साजिश रची गई थी।
भारत के भीतर कितने Pakistan? आबादी बढ़ाओ, Pakistan बनाओ। देश में आबादी नियंत्रण पर छिड़ी बहस के बीच rashtriya swayamsevak sangh के प्रमुख mohan bhagwat के बयान से नई बहस छिड़ गई है। सियासी खेमों में इस बयान पर घमासान मच गया है। दरअसल भागवत ने कहा है कि देश में उन्नीस सौ तीस के बाद से ही पूरी प्लानिंग के साथ मुस्लिम आबादी बढ़ाई गई ताकि वर्चस्व बढ़ाकर इसे Pakistan बनाया जा सके। इसके पीछे मंशा बंगाल, असम को भी अलग करने की थी।
और विभाजन के बाद जो इतिहास हुआ है उसमें एक आश्वासन नेहरू लियाकत करार में दिया गया कि हम अपने देश की माइनॉरिटीज की चिंता करेंगे। हम आज तक उसका पालन कर रहे हैं, Pakistan ने नहीं किया।
mohan bhagwat ने कहा कि मुसलमान सी ए ए एन आर सी से डरे नहीं, इसे हिंदू मुस्लिम विभाजन जैसा दिखाना सियासी साजिश है।
भारत के नागरिक मुसलमान को सी ए ए से कुछ नुकसान नहीं पहुंचने वाला। राजनीतिक लाभ लेने के लिए इस प्रकार की बातें चलती हैं।
अब इस पर मुस्लिम धर्म गुरुओं के साथ ही सियासी खेमे से प्रतिक्रिया तेज है। कांग्रेस ने पलटवार करते हुए कहा है कि मुसलमान संघ पर भरोसा नहीं कर सकते।
देखिए, उनके नज़रिए से तो नहीं हो सकता है, क्योंकि ये आर एस एस का ही एजेंडा है। वो आर एस एस के एजेंडे को लेकर चल रहे हैं, वो देश के एजेंडे को लेकर नहीं चल रहे हैं, तो उनके नज़रिए से वो सही है, लेकिन सारी दुनिया में इस बात की निंदा हो रही है।
अल्पसंख्यकों को या मुसलमानों को ईज़ा दी जाए, सताया जाए। लिहाजा सी ए और एन आर सी के मसले के ऊपर बाकायदा सरकार को अपना रुख साफ करना चाहिए और रुख साफ करके मुसलमानों को एतमाद में लेना चाहिए है।
हालांकि कई मुस्लिम धर्मगुरुओं ने सी ए ए एन आर सी को लेकर भागवत के विचारों को बिल्कुल जायज भी ठहराया है।
तो मैं समझता हूं कि अभी जिस तरह से श्री mohan bhagwat जी ने भी अब ये बात कह के क्लियर कर दिया है कि भारत के मुसलमानों को इस की किसी तरह से कोई खतरा नहीं है, किसी तरह से कोई नागरिकता नहीं छीनी जाएगी।
राजनीतिक हितों के लिए इस देश में कांग्रेस हो या अन्य कोई भाजपा विरोधी दल हो, वह सदा, चाहे वो एन आर सी का हो चाहे सी ए ए का हो, ये ऐसे मुद्दों को उठाते हैं और जिससे सब लोग जानते हैं कि इससे किसी के ऊपर कोई प्रभाव नहीं पड़ना है।
इससे पहले संघ प्रमुख mohan bhagwat ने चार जुलाई को mob lynching के खिलाफ बयान दिया था और सभी भारतीयों का डी एन ए एक बताया था। ताजा बयान में एक खास तरीके से आबादी बढ़ाने को चिंता का विषय बताते हुए भागवत ने टारगेट किया है। उनका बयान एक खास मानसिकता को एक्सपोज करने वाला है, जिसके तहत डेमोग्राफी चेंज की साजिश की जाती है। भागवत का बयान सीधे सीधे जनसंख्या जिहाद पर चोट करता है, लेकिन हैरानी कि इस पर भी विरोधी सुर उठने लगते हैं। Bureau report, Zee Media.
और चलिए आगे बढ़ते हैं। किसान आंदोलन को लेकर आज की बहुत बड़ी खबर आपको बता दें, आज से आंदोलनकारी किसानों को जंतर मंतर पर किसान संसद, आपको बता दें कि सिंघू बॉर्डर से रोजाना सुबह दो सौ किसान जंतर मंतर जाएंगे।
हर रोज शाम पांच बजे कार्यक्रम पूरा कर लौटेंगे किसान नेता। सुरक्षा के लिए पुलिस और अर्धसैनिक बलों की पांच कंपनियां तैनात कर दी गई हैं। प्रदर्शनकारियों के लिए संयुक्त किसान मोर्चा ने गाइडलाइंस भी जारी कर दी हैं। तो इस खबर पर जी हिंदुस्तान की नजर आज पूरे दिन बनी रहने वाली है। और एक और बड़ी खबर आपको बताएं, अमेरिका में बैठे पन्नू ने दिया किसानों को भड़काने वाला बयान। सिख फॉर जस्टिस का सरगना है गुरु पतवंत सिंह पन्नू।
बड़ी खबर आपको बता रहे हैं, संसद पर कब्जा करने के लिए किसानों को पन्नू ने उकसाया। भारत के टुकड़े टुकड़े करने वाला पन्नू का बयान सामने आया था। और आपको याद होगा पंद्रह अगस्त के मौके पर देश को दहलाने की फिराक में नफरत जीवी है और देखिए किस तरीके से साजिश रची जा रही है। तो बड़ी खबर आपको बता रहे हैं, नफरत जीवियों के इशारे पर क्या आंदोलन चल रहा है, ये बहुत बड़ा सवाल खड़ा होता है।
मेरी दिल्ली फिर बन गई बंधक। लाल किला के बाद संसद से साजिश। आंदोलनकारी किसानों को जंतर मंतर पर किसान संसद चलाने की मंजूरी मिल गई है, लेकिन इसके लिए कई शर्तें रखी गई हैं, जिन पर फिलहाल संयुक्त किसान मोर्चा ने हामी भरी है। इसके तहत दिल्ली पुलिस ने एक वक्त में दो सौ किसानों को प्रदर्शन की इजाजत दी है। पुलिस की निगरानी में आज से किसान रोजाना जंतर मंतर पर प्रदर्शन कर सकेंगे।
जब तक संसद का मानसून सत्र चलेगा तब तक हर रोज सुबह साढ़े दस बजे से शाम पांच बजे तक किसानों का जंतर मंतर पर प्रदर्शन होगा। इसके लिए सिंघू बॉर्डर से रोजाना दो सौ किसान आएंगे। जंतर मंतर पर सुरक्षा के लिए पुलिस और अर्धसैनिक बलों की पांच कंपनियां तैनात की गई हैं। शाम पांच बजे किसान अपना प्रदर्शन खत्म कर वापस सिंघू बॉर्डर लौट जाएंगे।
सिंघू बॉर्डर से ही जाएंगे और चार पांच गाड़ियों से जाएंगे, बसों से जाएंगे, अलग अलग जगह से जाएंगे, यहाँ से भी जाएंगे और सब इकट्ठे होंगे, वहां से फिर बसों से वहां पर जाएंगे।
संसद लगेगी किसानों की, किसानों के मुद्दे डिस्कस हो गए, स्पीकर बनेगा, डिप्टी स्पीकर बनेगा, शाम को पाँच बजे तक संसद चलेगी, वहीं खा, लंच खाएंगे। वापस।
और इस बीच एक छोटे से ब्रेक के लिए यहां पर रुकेंगे।
फौरन लौट रहे हैं हम, आप बने रहिए हमारे साथ।